मोदी नहीं हकीकत बुन्दे तभी तो सब मोदी को चुन्दे तभी तो सब मोदी को चुन्दे भारत को निमाने स्वागते भी स्वागते अब की बार मोदी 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 स्वागते भी स्वागते शेरों की नगरी वबास्वी नगरी पिलिभीत में हम सब के परम आधर्णिये प्रधान सेवक जननायत महापुरुष परम आधर्णिये माननिये प्रधान नरेंद्र मोदी जी को पिलिभीत की धरापे हार दिगा भिनन्दन एवं स्वागत करते हैं स्वागत है भई स्वागत है कारक्रम की श्रिंकला को आगे पढ़ाते हुए मैं माननिय मुख मंत्री श्री योगी आधितनात जी एवं अपनी प्रदेश अध्याक्ष माननिय भुपेन चौजरी जी से बिनम आगरह करूंगी कि वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क के तहट बासुरी नगर पीलिवीत की मधुर बासुरी भेट कर माननिय नरेंद्र मोदी जी का स्वागत करें कारक्रम की श्रिंकला को आगे बढ़ाते हुए अम्में अपने भीजेपी के लोगप्रिय प्रत्याशी श्री जतिन प्रसाद जी एवं छत्रपाल गंगवार जी से आगरह करूंगी कि वे माननिय प्रधान मंद्री जी को पुष्ट कली भेट कर उनका आशीश प्राप करें तालियों के गरगराहद रुकनी नहीं चाहिए ये विजे का शंगनाद है मोदी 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 नारी राष्ट से अक्सी अस्ती अर्थात महिलाएं ही राष्ट की आख होती हैं और इस यथार्थ से परम आदर्णिय प्रधान मंद्री नरेंद्र मोदी जी ने हम सबका परिशे करवाया है अथा मंचवार उपस्ति डॉक्र जलदीत कोड जिला पंचायत अध्यक्ष सपिता वर्मा ब्लॉक प्रमुक ग्रीता मिश्चा जिला ध्यक्ष महिला मोर्चा शिरी मती रश्वी जैस्वाल नगरपालिक अध्यक्ष और स्वैन में डॉक्टर आस्था अगरवाल नयारुक अध्यक्ष समस्थ नारिश अक्ति आपका स्वानद्ट ब्लॉक भारत संतों की भूमी है यह वंदन की भूमी है अभिननदन की भूमी है और आज पिलिविद नगरी का स्वभाग है कि नवरात्र के पहले ही दिन माननिय मुखमंत्री आदित नात जी हम सब के समख्ष है आपके व्यक्तित्व क्रतित्व का अंदाज निराला है प्रदेश में चहु और विकास का फैला उजियारा है योगी संतों की पावन तपस्थली से महका कंकं मिसाला है आपके संकल्पों को पूरिक करता संकल्प हमारा है इनी शब्दों के साथ युवाओं के दिलों की आदे गंगा मा गौमती के उद्गम अस्थल पीली भीत में बासंते नौरात्री के प्रथम दिवस पर आज आधनिये प्रधान मंत्री जी का आगमन हुआ है पीली भीत वासियों की ओर से उत्तर प्रदेश वासियों की ओर से मैं देश के सुष्षी प्रधान मंत्री जी का पीली भीत की स्पावन धरा पर हिर्दे से सागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ बेन और भाईयों आर बासंतिय नौरात्री की प्रधामति भी भारतिय नौसंबत सर प्रारंब हो रहा है इस औसर पर मैं आप सब को भी आदि सक्ति मा भगवती जगदंबा के इस पावन दिवस पर हिर्दे से बधाई देता हूँ अपनी सुपकामनाय देता हूँ मंजपर उपस्तिक भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश के अध्यप्स मान्य चौदरी भुपेंद्र सिंग जी केंद्रिय मंत्री सी बी एल बरमा जी उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्रीगन सी राकेश सचान जी बल्देव सिंग ओलक जी संजय सिंग गंगवार जी पूर केंद्रिय मंत्री और बरेली के सांसत प्रसाची पीली भीट लोगसबा सीड से परत्यासी उत्तरव्रदेश सरकार के मंत्री सी जितिन प्रसाची बरेली लोगसबा सीड से भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी सी छत्रपाल सिंग गंगवार जी पूर मंत्री सी सुरेश राणा जी आज के इस कारिक्रम में पस्तित सभी माननिय जन प्रत्य निधिकर्ण और पीली भीट से जुड़ेवे सभी उपस्तित बेन और भाईयों मैं आप सब की ओर से देश के यसस्षी प्रधान मंत्री और दुनिया के सबसे लोगप्रिय राजनेता आदनिय स्वी नरेंद्र मोदी जी का पीली भीट किस धर्ती पर आगमन पर हिरदे से स्वागत करता हो अभिनंदन करता हो बैन और भाईयों यह हमारा सभाग्य है कि स्वतंद्र भारत के स्वर्ण युक्य रूप में जाने जा रहा है भारत आज आदनिय मोदी जी के नित्रतों में एक ग्लोबल पावर बनने के और अग्रसर है हम सब की आने वाली फीडिया इसके बारे में कृतिकिता ग्यापिक करेगी बैन और भाईयों आज इस बदलते वे भारत को हम सब ने देखा है ये बदलतावा भारत जिस बदलते वे भारत में सुरक्षा भी है सम्मान भी है विकास की बड़ी बड़ी परयोजनाएं भी है और गरीब कल्यान की योजनाओं की तो कोई सानी ही नहीं बैन और भाईयों ये बदलते वे भारत ने कभी किसी ने सोचा था कि गुरु नानक देव जी का जन्म जिस भूमि पर हुआ था कभी वखंड भारत का हिस्सा था कांग्रेस की कुटिल चालों से देश का विभाजन हुआ लेकिन सिक भावनाओं का सम्मान करते वे भारत की उस आस्ता का सम्मान करते वे करतारपुर कोरिडोर का निर्मान मोदी जी के नित्रत्व में ही संभव हो पाया जब प्रधान मंत्री के रूप में मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बने बेनोर भाईयों हम सब इस बारे में जानते है कि देश के अंदर गुरगोविंद सिंग्जी महराज के चार-चार साथजादों ने भारत की हिंदु धर्म और संस्कृतिकी रक्सा करने के लिए अपने आपको बल्दान कर दिया था लेकिन बाल दिवस कोई और ही दिवस मनाया जाता था हम आबारी है अधनिय प्रधान मंत्री जी के जिनोंने 26 दिसंबर की तिथी को बीर बाल दिवस के रूप में पुरे भारत वासियों को दे करके भारत माता के लिए अपना सर्वस्वने च्छावर करने वाले गुर्गोविंद सिंग्जी महराज के उन चार-चार साथ जादों के प्रती और उन अपनी कृतक ग्यापित करते वे 26 दिसंबर की तिथी बीर बाल दिवस के रूप में मनाने का निर्णे लिया और आजपुरे देश के अंदर हर जगे हर और या इचन होता रहा है हमारा इपीली भी जहां अपनी किर्सी के लिए जाना जाता है वहीं अपनी अद्बुत कला के लिए भी जाना जाता है किर्सी में गन्ना किसान यहां की मिठास को न केवल प्रदेश और देश में बलकि दुनिया में पहुचाने का काम करते है और बताते हुए ये भी प्रसंता है बेन और वाईयो कि मोदी जी के इने तृत्व में संभव हो पाया कि गन्ना किसानों के गन्ना मुल्य का वुक्तान अब समय पे हो पा रहा है अन्यता कई कई वर्ष लगते थे और गन्ना किसान देखता रह जाता था आज यहाँ पे सुरक्षा भी है तो संभरिदी भी है आज यहाँ पर आजिविका है तो आस्ता को सम्मान भी है कोई सोचता था अयोध्या में राम लिला का भव्य मंदिर का निर्माण हो पाएगा बैन और भाईयों अगर यह हो पाया है तो यहाँ प्रुदान मंत्री मोदी जी के सश्वी नित्रत्व में उनके मार्ग दर्शन में वर्तमान पीड़ी इन सभी करिक्रमों को आगे बढ़ते वे देख रही है आज के सौसर पर जब भारती जन्ता पार्टी के प्रत्यासियों के लिए बिक्सित भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए मोदी जी आपके बीच में आया है दस वर्स में बदलते वे भारत में जो कुछ भी हमने देखा है बैन और भाईयों ये आपके एक वोट की कीमत ने किया है आपका वोट जब गलत हातों में जाता था तो फिर भरस्ता चार में सन्लिप्त सुरक्स्ता के साथ खिलवाड करने वाली आतंगबादियों को बिर्यानी खिलाने वाली देश के अंदर पद्रव करवाने वाली नौजवानों के जीवन के साथ खिलवाड करने वाली अन्दाता किसानों को आत्मत्या के लिए मजबूर करने वाली सरकारे आती थी लेकिन दो हजार चौदों में दो हजार उन्नीस में देश के मद्दाताओं ने अपने वोट की कीमत को समझा, मोदी जी के नित्रुत पर विश्वास किया, और बेन और भाईयों, आज बदलते वे नए भारत को आप देख रहे हैं, जो आज एक पिशलगू रास्त ने, दुनिया की एक वर्ड पावर बन र है, विक्सित भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए, भारती जंता पार्टी ने पीली भीत में जितिन परसाज जी को अपना प्रत्यासी बना करके उतारा है, और बरेली में सिछत्रपाल सिंग गंगवार जी को अपना प्रत्यासी बना करके उतारा है, इन सभी प्रत्या आवाज है उस आवाज के साथ हम सब जुड़ करके कि फिर एक बार पुरे देश की आवाज क्या है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार अब की बार अब की बार इस संकल्प के साथ जुड़ करके लेकिन इस संकल्प की पूर्ती होगी बेन और भाईों जब आप चिनाओं के दिन पहले तीन घंटे में मद्दान करने की दिश से अपने आप भी और अपने साथ के मद्दाताओं को ले करके जाएंगे इस कारे को करेंगे सबी लोग करेंगे सबी लोग सहमत है तो भर मैंनी सब्दों के साथ आधने प्रधान मंत्री जी का हिरदे से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ धन्यबाद जयए मैं माननिय मुखमंद्री जी का अभार व्यक्त करती हूँ अपने आशीश वचनों के लिए परम वैभवम मेतू मेतत स्वर राश्ट्रम की कल्पना को साकार करने के लिए अपने इद्वत लक्ष की प्राप्ति के लिए हर पल चिंतन मनन करने वाले हमारे जनिनायक परम आदर्निये परम श्रदेही प्रधान सेवक हमारे प्रधान मंत्री माननिये श्री नरेंद्र मोदीदी से अनुरोग करती हूँ कि हम सब का मार दशन करें भारत माता की साथियों आज देश के विविन हिस्सों में नववर्ष मनाया जा रहा है आज विक्रम संवत दो हजार इक्यासी का पहला दीन है मैं समस्त देश वाचियों को गुड़ी पढ़वा उगाड़ी चेटी चन नरे नवरे के साथ साथ साजीबू चेरोवा नववर्ष की बहुत बहुत सुपकामनाय देता हूँ आज से चैत्र नवरात्री भी शुरू हो गई है देश भर में शक्ति की उपासना उसकी धुम मची हुई है नवरात्री का परव हो हर कोई भक्ती में डुबा हुआ हो शक्ति उपासना में जुड़ा हुआ हो ऐसे समय इतनी बड़ी रेली यह अपने आप में कजूबा है क्योंकि मेरा जब कारकम बन रहा था तो मैंने कहा भाई नवरात्री है लोग कैसे आएंगे उन्होंने कहा साब बस आप देड़ देजीजिए और इतने कम समय में नवरात्री के पावन परव पर भी इतनी बड़ी तादाद में आप हमें आशिरवात देने आए इस पावन अवजर पर बड़ी संख्या में शक्ती स्वरूपा माताए बेने बेटियां हमेश आशिरवात दे रही है मैं सभी सिख गुरूपा को भी नमन करता हूं कुछी दिन में बैशाची भी आने वाली है मैं आपको बैशाची की भी शुकामनाई देता हूं मुझे हाँ पिलिभीत के साथ ही बरेली की जनता जनारदन के दर्शन का भी सवभाग्य मिला है और सब दूर एक ही संदेश है बहुत ही स्पस्ट संदेश है एक की गुंज सुनाई दे रही है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों हम बच्पन से सुनते आए है सवा लाग से एक लड़ाऊं चीडियन तै मैं बाज तुड़ाऊं तबै गुरु गोविन से नाम कहाऊं ये बोल भारत की वीर परंपरा के प्रतीक है ये बोल दिखाते हैं कि लक्ष कितना ही कठिन क्यों नहों भारत अगर ठान लेता है तो सफलता हासिल करके रहता है आज इसी प्रेणा से इसी उर्जा से भारत के लोग हम लोग दिख्षिद भारत के संकल्प पर काम कर रहे हैं सारी दुनिया की मुश्किलों के बीच भारत ये दिखा रहा है कि उसके लिए कुछ भी असंभव नहीं है आप मुझे बताईए साथियो भारत जब दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती आर्थिक ताकत बना तो आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ हमारे चंद्रयान ने जब चांद पर तिरंगा फैराया तो आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ भारत में हुए भव्य जी ट्वेंटी सम्मेलन की पूरी दुनिया में वहवाई हुई प्रसंसा हुई आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ कभी कॉंग्रेस सरकारे दुनिया से मदद मांगती थी लेकिन कोरोना के महा संकट में भारत ने पूरी दुनिया में दवाईयां भेजी वैक्सीन भेजी ये सुनकर आपको गर्व हुआ कर नहीं हुआ दुनिया में कहीं भी युद्ध का संकट आया हम एक एक भारतिय को सुरक्षीत वापिस लाए अफगानिस्तान से गुरुगरं साहब के पवित्र स्वरूपों को भी पूरी स्रज्दा से भारत लाए आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ सात्यों जब देश मजबूत होता है तो दुनिया उज़की सुनती है आप मुझे बताईए दुनिया में भारत का डंका बज रहा है एक नहीं बज रहा है चारों तरब डंका बज रहा है और नहीं बज रहा है दुनिया के हर कौने में डंका बज रहा है और नहीं बज रहा है ये कैसे हुआ? ये कैसे हुआ? ये किसने किया? ये कैसे हुआ? किसने किया? किसने किया? आपका जवाब गलत है ये मोदी ने नहीं किया, ये आपके एक वोट ने किया है, ये आपके वोट की ताकत है, आपके एक वोट से मजबुत सरकार बनी, मिरनायक सरकार बनी, ससक्त सरकार बनी, काम करने वाली सरकार बनी, और बीजेपी सरकार ने दुनिया को दिखा दिया, कि भारत कीशी से भी कम नहीं है, साथियों, जम नियत सही होती है, हौसले बुलंद होते हैं, तो नतीजे भी सही मिलते हैं, आज हम चारों तरफ विख्षित भारत का निर्माण होते हुए देख रहे हैं, कही फोर लेन, सीक्स लेन, एट लेन के हाइवे बन रहे हैं, कही भव्य रेलवे स्टेशन बन रहे हैं, कही बन्दे भारत और अमरत भारत जैसी आधुनिक ट्रेने चल रही हैं, पिली भीत, भोजी पुरा और पिली भीत से टनकपूर तक रेलवे के ब्राडगेज होने से एक्सप्रेस ट्रेन भी चलनने लगी है, धनारा गाट पर दो सो पचास करोड की लागत से पूल बनाने का काम भी शुरू होने वाला है, इससे शारदान नदी के किनारे रह रहे हजारों लोगों को आसानी होगी, ये जो सुविदाए बन रही है, एक किसानों और नौजवानों दोनों के लिए नए आउसर लेकर के आती है, पुरानी सरकारों के दोरान जो उद्योग यहाँ बंद पड़ गए थे, जो फैक्टरिया यहाँ बंद हो गई थी, उनको भी इससे नई उर्जा मिलेगी, पिली भीत में एक तरफ बांशूरी की सूरीली आवाज है, तो दूसरी तरफ टाइगर की दहाड़ भी है, हमारी सरकार पिली भीत टाइगर रिज़र की ख्याती को भी देश और दुनिया के कौने-कौने में ले जाने का काम कर रही है, यहाँ इको टुरिजम का नया इको सिस्टिम बन रहा है, यहाँ के नव जवानों के लिए रोजगार और स्वरोजगार के नये आवसर बन रहे हैं, साथियों, पिली भीत और ये पूराक्षेत्र खेती किसानी के लिए भी जाना जाता है, आप याद कीजिए, दस वर्ष पहले तक किसानों की क्या सिटी थी, महंगे यूरिया की काला बाजारी होती थी, और किसानों को लाठिया खानी पड़ती थी, आज यूरिया भी परियाप्त मिलता है, और लगातार मिलता है, जो बोरी दुनिया में तीन हजार रुपिये में यूरिया की बोरी बिक्ती है, वो हमारी सरकार सिर्फ तीन सो रुपिये से भी कम किमत पर यूरिया की बोरी किसानों को देती है, यहाँ यूपि के किसानों को पी-एम किसान सम्मान निधी के तहर करीब सत्तर हजार करोड रुपिये भी मिले हैं, यहाँ कड़ा छोटा नहीं है, किसानों के बैंक खाते में सत्तर हजार करोड रुपिया यह मोदी सरकार ने पहुँचाया है, और इस में से करीब साड़े आठ सो करोड रुपिये यहाँ पिली भीट के किसानों के बैंक खाते में पहुचे हैं, साथियों, कॉंग्रेस और सपा के राज में, गन्ना किसानों को कैसे अपने ही पैसे के लिए तरसाया जाता था, यह आप से अच्छा कौन जानता है, बाजपा सरकार ने गन्ना किसानों की परिशानी, कम करने के लिए पूरी ताकत से काम किया, और योगी जी ने तो पहले दिन से ही गन्ना किसानों की मुसिबते दूर करने के लिए अनेक कदम उठाए, कई चीनी मिले खुली है, कई का विस्तार हुआ है, और ये काम लगातार किया जा रहा है, सपा, बसपा, कॉंग्रेस के चौदा साज में जितने रुपे गन्ना किसानों को मिले थे, उससे ज्यादा पैसे, बीजेपी ने हाँ, योगी जी की सरकार ने साथ साल में गजना किसानों को दे दिये हैं, देश में इथेनोल ब्लेंडिंग को लेकर, जो बड़ा अभियान चल रहा है, उससे भी पिली भीट के किसानों को बहुत फायदा होने वाला है, गाउं के पास, अनाज बन्नारण की, दुनिया की सबसे बड़ी योजना भी शुरू हो चुकी है, इस योजना के तहब देश में, लाखों नए गोदांग बनाए जा रही हैं, इसका भी लाब पिली भीट के किसानों को मिलने वाला है, आने वाले पाँच वर्सों में, हम ड्रोन से खेती का नया विस्तार देखेंगे, हमारे युवा ड्रोन बनाएंगे, और गाउं के हमारी माताए बेने ड्रोन पाइलट बनेगी, गाउं गाउं में तीन करोड बहिलाएं, यह हमारी लगपती दीदी बनेगी, और ये मोदी की गारंटी है, पक्के घर, हर गर नल से जल, ऐसी हर सुविदा, तेजी से, हर बहन, हर परिवार तक पहुँचे, ये मोदी की गारंटी है, और आप जानते हैं, मोदी की गारंटी यानि, गारंटी पूरा होने की गारंटी, साथियों, पिली भीत की धर्ती पर माता यश्वंत्री देवी का अचिरवाद है, फिली भीत में, आदी गंगा, मात गोंबती का पवित्र उद्गमस्तल है, आज नवरात्री के पहले दिन, शक्ती की पूजा के पहले दिन, मैं देश को ये भी याद दिला रहा हूँ, कि कैसे इंडी गठबंदन ने शक्ती को खत्म करने की सोगंद खाई है, आज देश भर में, जिस शक्ती की पूजा हो रही है, उस शक्ती का कॉंग्रेस ने गोर अपमान किया है, जिस शक्ती के आगे हम सीष जुकाते हैं, उस शक्ती को उखाड फैकने की बात, ये कॉंग्रेस के नेता कर रहे हैं, सक्ती का कोई भी उपासक, इंडी गठबंदन को इस अपमान के लिए माप नहीं करेगा, माप करेगा क्या? माप करेगा क्या? साथियों सप्पा कॉंग्रेस के इंडी गठबंदन को भारत की विरासत की परवा भी नहीं है, पांच सो साल के इंतजार के बाद अयोध्या में भव्य राम मंदिर बना, हमारे कल्यारशी जी ने राम मंदिर के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया, अपनी सरकार समर्पित कर दिया, देश के हर परिवार ने अपनी अपनी स्रद्धा के हिसाब से योगदान दिया, पिलिपित वालों ने भी एक विशाल बांसुरी अयोध्या को बेट की, लेकिन साथियों इन इंडी गड़बंदन वालों को राम मंदिर के निर्मान से पहले भी नफरत थी, और आज भी नफरत है, चलो भई आपने मंदिर बनने से रोकने के लिए अदालत में जो करना साथ कर लिया, आपने मंदिर न बने, इसके लिए लाख कोशिश कर लिया, लेकिन जब देश की जन्ता ने पाई पाई दे करके इतना भव्य मंदिर बना दिया, जब मंदिर वालों ने आपके सारे गुना माप करके, आपको प्राण प्रतिष्ठा के कारकम में सम्मान पुर्वग निमंत्रित किया, लेकिन आपने प्राण प्रतिष्ठा के निमंत्रन को ठुकरा दिया, आपने प्रभु राम का अपमान कर दिया, भाईयों बैनों मैं अभी भी समझ नहीं पाता हूँ, कि इनके मन में इतना जहर भरा है, कि उनकी पार्टी से जो प्रतिष्ठा में गए, प्राण प्रतिष्ठा में जो लोग गए, उनको छेट साल के लिए पार्टी से निकाल दिया, क्या ऐसा कभी हिंदुस्तान में हो सकता है, कोई राम की पूजा करे, इसलिए पार्टी से निकाल दो एक ऐसी पार्टी है भाई ये पाप करने वालों को कभी भुदियेगा नहीं भाई बैनों याद रखेंगे ना याद रखेंगे याद रखेंगे साथियों तुष्टी करण के दलदल में कॉंग्रेस इतना डूब गई है कि उससे कभी बाहर नहीं निकल सकती कॉंग्रेस ने जो गोशना पत्र बनाया है वो कॉंग्रेस का नहीं ऐसा लगता है मुस्लिम लिग का गोशना पत्र दिता है तुष्टी करण के दबाव में ही कॉंग्रेस हो या सपा सीए एका भी विरोध कर रही है विदेशी धर्ती पर अत्याचार की बज़र से भागे भागने के लिए मजबूर हुए हिंदूओं और सीख भाई बैनों को आप मुझे बताइए मेरे इन हिंदू भाईयो बैनों को मेरे इन सीख भाई बैनों को भारत अगर नागरिता नहीं देगा तो कोई और देगा क्या नागरिता देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए वो अपने हैग नहीं है उनको हमें समालना चाहिए नहीं समालना चाहिए C.A. का यहां पिलभीत में रहने वाले अनेट परिवारों को मेरी आपको गारंटी है आप एपलाइ कीजिए आपका हमेशा हमेशा की मुसीबतों से मुक्ती मिल जाएगी आप भारत के नागरी के नाते गर्व से जी पाएंगे लेकिन कॉंग्रेश समाजवादी पार्टी इस पर भी अत्राज जता रही है साथियों यहां इस सभा में बड़ी संख्या में हमारे यह सरनार्थी भाई बेन भी है हमारे सिख भाई बेन भी है समाजवादी पार्टी आज जिस कॉंग्रेश के साथ खड़ी है उस कॉंग्रेश ने चोरासी में हमारे सिख भाई बेनों के साथ क्या किया था वो कोई भूल नहीं सकता यह बाजपा है जो सीखों के साथ पूरी शक्ती से खड़ी है उनकी भावनाओं को समझते हुए काम करती है हमें गर्ब होता है जब करतारपूर साथ कॉरिडोर के द्वारा लाखों स्रधारो दसकों से जो उनके मन में दर्द था पीड़ा थी उससे मुक्त हो करके आज करतारपूर साथ जाकर के मत्था टेक करके हमें आशिरवात लेके आते हैं यह भाजपा सरकार है जितने लंगर की बस्तों पर से जी एस्टी हटाया हमने स्री हरिबंदर सहाप के लिए एप सी आरे रेजिस्ट्रेशन सुनिचित किया जिससे विदेश के लोगों को भी सेवा करने का आउसर मिले हमने वीर बाल दिवस मना कर साहिव जादों के शौर्य को सम्मान दिया गुरु नालक देव जी का 585 वा प्रकास परवहो गुरु तेक बादूर जी का 400 वा प्रकास परवहो गुरु गोविन्सी जी का 385 वा प्रकास परवहो भाजपा सरकार ने देश विदेश में सभी पर्वर धुम धाम से मनाए साथियों कॉंग्रेस और उसके इंडी गड़बंदन को देश की महान विभूतियों का अपमान करने में भी संकोच नहीं होता कॉंग्रेस के या समाजवादी पार्टी के बड़े नेता कभी भी सरदार बल्लबाई पतेल इस देश के महापुरोष जिसने देश की एकता के लिए अपनी जिन्दी की खपा दी उनके सम्मान में स्टेच्यों अफ यूनिटी बना हुआ है दुनिया का सबसे उन्चा स्टेच्यों लेकिन कॉंग्रेस सपावादों को वहाँ जा करके सरदार साब को सम्मान करने का उनको मन नहीं करता है ये लोग विदेशों में तो जा करके घूम करके आते हैं लेकिन अपने ही देश के सरदार पट्रेल की प्रतिमा का दर्शन नहीं करते जिन सरदार पट्रेल ने पूरे देश को एक किया उनका भी ये लोग भैसकार करते हैं साथियों भारत को बांटने की साजिस में जूटे इंडी गडबंजन से और कोई उम्मिद नहीं की जा सकती इसलिए देश की एकता अखंडता के लिए भारतिय जनता पार्टी आपके आशिरवाद के लिए हम आपके पास आए हैं आपके आशिरवाद भारतिय जनता पार्टी को विजयी बनाएंगे 19 अप्रिल को पिलिभीट से जीतिन पसाज जी और 7 माई को बड़ेली से छत्रपाल सी गंगवार जी को भारी मतों से जिताने के लिए मैं आप सब को प्रार्षना करने के लिए आया हूँ आप मेरी बात गर-गर पहुचाएंगे हर पॉलिंग बुठ में जाएंगे पॉलिंग बुठ जितने के लिए योजना बनाएंगे अच्छाय मेरा एक काम करोगे एक मेरा काम करोगे मेरा पर्सनल काम है करोगे गरगर जाना और जाकर के बताना के मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम बेजा है मेरे प्रणाम पहुचा दोगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल